स्वागत है आपका Yojna gyan4u में। 8th Pay Commission के बारे में आज बात करेंगे कि OPS के बाद 8वें वेतन आयोग के गठन पर आंदोलन का ऐलान हो चुका है। आक्रोश में है दो करोड़ कर्मचारी-पेंशनर्स। अखिल भारतीय राज्य सरकारी कर्मचारी महासंघ की 28 से 30 दिसंबर को कोलकाता में होने वाली नेशनल काउंसिल की बैठक में केंद्र सरकार के इस फैसले के खिलाफ अन्य कर्मचारी संगठनों को साथ लेकर राष्ट्रव्यापी आंदोलन का ऐलान होगा। नेशनल काउंसिल की बैठक में सभी राज्यों के करीब 600 डेलीगेट्स भाग लेंगे। आइए जानते हैं पूरी जानकारी क्या है, लेकिन उससे पहले अगर आप हमारे इस चैनल को पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, साथ में बेल आइकन की घंटी दबाएं ताकि आपको आने वाली वीडियोस की जानकारी तुरंत मिल सके। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें। केंद्र एवं राज्यों में पुरानी पेंशन को लेकर आंदोलन जारी है। अब 8वें वेतन आयोग के गठन को लेकर देश में करीब दो करोड़ कर्मचारी एवं पेंशनर आक्रोश में हैं। वजह, केंद्रीय वित्त सचिव टीवी सोमनाथ ने कहा है कि सरकार द्वारा 8वां वेतन आयोग गठित करने की कोई योजना नहीं है। केंद्रीय कर्मचारियों, सशस्त्र बलों के कर्मचारियों और राज्य कर्मियों पर 8वें वेतन आयोग की सिफारिशों को जनवरी 2026 से लागू किया जाना प्रस्तावित है। ऐसे में 8वें वेतन आयोग का गठन किया जाना जरूरी है। अखिल भारतीय राज्य सरकारी कर्मचारी महासंघ के राष्ट्रीय अध्यक्ष सुभाष लांबा ने कहा है कि केंद्र सरकार द्वारा 8वां वेतन आयोग गठित न करने का फैसला अत्यंत दुर्भाग्यपूर्ण है। सरकार के इस फैसले के खिलाफ आंदोलन होगा। केंद्र एवं राज्यों के लाखों सरकारी कर्मचारी सड़कों पर उतरेंगे। महासंघ की 28-30 दिसंबर को कोलकाता में होने वाली नेशनल काउंसिल की बैठक में केंद्र सरकार के इस फैसले के खिलाफ अन्य कर्मचारी संगठनों को साथ लेकर राष्ट्रव्यापी आंदोलन का ऐलान किया जाएगा। बतौर सुभाष लांबा, केंद्रीय वित्त सचिव टीवी सोमनाथ का यह बयान इशारा करता है कि अड़तालीस पॉइंट सड़सठ लाख केंद्रीय कर्मचारियों और 67.95 लाख पेंशन भोगियों के लिए सरकार के एजेंडे में 8वां वेतन आयोग गठित करने की कोई योजना नहीं है। इस बयान से केंद्रीय एवं राज्य कर्मियों एवं पेंशनर्स को तगड़ा झटका लगा है। उसमें आक्रोश व्याप्त है। वेतन आयोग के देश के कर्मचारियों एवं पेंशनर्स को उनके वेतन, पेंशन और भत्तों में कुछ बढ़ोतरी होने की उम्मीद बनी रहती है। केंद्रीय कर्मचारियों, सशस्त्र बलों और राज्य सरकार के कर्मियों पर 8वें वेतन आयोग की सिफारिशों को जनवरी 2026 से लागू किया जाना प्रस्तावित है। पिछला वेतन आयोग 2013 में गठित हुआ था, जबकि इसकी सिफारिश 2016 में लागू हुई थी। अखिल भारतीय राज्य सरकारी कर्मचारी महासंघ की 28 से 30 दिसंबर को कोलकाता में होने वाली नेशनल काउंसिल की बैठक में केंद्र सरकार के इस फैसले के खिलाफ अन्य कर्मचारी संगठनों को साथ लेकर राष्ट्रव्यापी आंदोलन का ऐलान होगा। नेशनल काउंसिल की बैठक में सभी राज्यों के करीब 600 डेलीगेट्स भाग लेंगे।
महासचिव ए श्री कुमार ने बताया, कर्मचारियों ने आंदोलन के दम पर हर दस साल बाद वेतनमान और पेंशन संशोधन के लिए वेतन आयोग के गठन का प्रावधान कराया था। अब तक सात केंद्रीय वेतन आयोग का गठन हुआ है। केंद्र सरकार ने इनकी सिफारिशों को केंद्रीय कर्मचारियों एवं पेंशन भोगियों पर लागू किया है। जब केंद्र सरकार वेतन आयोग की सिफारिशों को लागू करती है तो उसके बाद राज्य सरकारें भी अपने कर्मचारियों एवं पेंशन भोगियों पर उक्त सिफारिशों को लागू करती है। केंद्र सरकार द्वारा आठवां वेतन आयोग गठित करने से इनकार करने के बाद राज्य कर्मियों का रास्ता अपने आप बंद हो गया है। सरकार के आंकड़ों के मुताबिक लगभग अड़तालीस पॉइंट सिक्स सेवन केंद्रीय कर्मचारी और सड़सठ पॉइंट पचानवे लाख पेंशन भोगी हैं। इनमें ज़्यादा राज्य सरकारी और पीएसयू के कर्मचारी एवं पेंशनर्स हैं। राष्ट्रीय अध्यक्ष सुभाष लांबा ने बताया, वित्त सचिव के बयान के अनुसार केंद्र सरकार एनपीएस में कुछ संशोधन करने जा रही है। सरकार ने पेंशन प्रणाली की समीक्षा के लिए वित्त सचिव के नेतृत्व में समिति का गठन किया था। वित्त सचिव टीवी सोमनाथ का कहना है कि हमने सभी पक्षों के साथ विचार विमर्श पूरा कर लिया है, हमारी रिपोर्ट जल्द ही दाखिल हो जाएगी। लांबा ने दो टूक शब्दों में कहा कि कर्मचारियों को एनपीएस में कोई भी संशोधन मंजूर नहीं है। कर्मचारियों को पीएफआरडीए एक्ट रद्द कर पुरानी पेंशन बहाली से कम पर कुछ भी मंजूर नहीं है। पुरानी पेंशन बहाली, 8वें वेतन आयोग का गठन, 18 महीने के बकाया डीए डीआर का भुगतान, ठेका संविदा कर्मियों की रे-, रेगुलराइजेशन, निजीकरण पर रोक, खाली पदों की पक्की भर्ती से भरने, ट्रेड यूनियन एवं लोकतांत्रिक अधिकारों की सुरक्षा, एन एनईपी को रद्द करने, एक्स ग्रेशिया रोजगार स्कीम में लगाई गई शर्तों को हटाने, पेंशनर्स की पैंसठ, सत्तर, पचहत्तर एवं अस्सी साल की उम्र में बेसिक पेंशन में पाँच प्रतिशत बढ़ोतरी करने आदि मांगों का समाधान जब तक नहीं होगा कर्मियों का आंदोलन जारी रहेगा। आशा करते हैं जानकारी आपके लिए फ़ायदेमंद होगी और ऐसी जानकारियों के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर जरूर करें। अगर आपके मन में कोई सवाल या सुझाव है तो आप कमेंट बॉक्स में हमें ज़रूर लिखें। तब तक के लिए धन्यवाद।